तपस्या काल का 12वां दिन, चालीसा काल का दूसरा सप्ताह। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 17 पद संख्या 5। वह बोल ही रहा था कि उन पर एक चमकीला बादल छा गया और उस बादल में से यह वाणी सुनाई पड़ी, यह मेरा प्रिय पुत्र है, मैं इस पर अत्यंत प्रसन्न हूँ, इसकी सुनो। हम विचार करें। येसु पतरस, याकूब और यूहन्ना को साथ ले आए थे जब वे रूपांतरित हुए। क्यों वे डर गए थे? येसु के रूपान्तरण के समय पिता की आवाज सुनाई दी। क्या है इस रहस्योद्घाटन का महत्व? पिता की आज्ञा थी उसकी सुनो। कैसे मैं आज येसु को सुन सकता हूँ? येसु इस चालीसा काल में मुझे क्या बोल रहे हैं? हम प्रार्थना करें। प्रभु येसु मसीह, रूपान्तरण के समय आपने शिष्यों के विश्वास को मजबूत किया ताकि वे आपके प्राण पीड़ा और मृत्यु के समय न डगमगाए। चालीसा का यह पावन काल सबके लिए हो तैयारी का समय ताकि मैं आपके शिष्यों के समान अपना क्रूस उठा सकूं और आपके पीछे ईमानदारी के साथ चल सकूं। लोयोला के संत इग्नासियस कहते हैं, यदि ईश्वर आपको बहुत से कष्ट भेजता है तो यह एक संकेत है कि उसके पास आपके लिए बहुत अच्छी योजनाएं हैं और निश्चय ही वह तुम्हें एक संत बनाना चाहते हैं।